हेलो एवरीवन, मैसेल्फ सागर म मक्वाना, लेक्चरर इन मिकेनिकल एंजिनेंग डिपार्टमेंट वल्लब बुद्धी पोली टेक्निक नौसारे तोड़े वी आर गोईंग टू लर्न टॉपिक EST, EFT, LST एन LFT अजे आपने EST, EFT, LST एन LFT टाइम सीखिशू अत्यार सुधी आपने एक क्रिटिकल पाथ कई रितना फाइंड करेला तो त्यां सुधी आपने एक्जाम्पल पूरा करेल छे तो क्रिटिकल पाथ जे आपने फाइंड करता आता यहां थोड़ूक एडवांस एहां EST, EFT, LST एन LFT EST एकले earliest starting time, EFT मींज earliest finish time, LST मींज latest starting time और LFT मींज latest finish time आपने चार प्रकारना time आजे आपने सीखवाना छी ओके तो सरुवात करिए आपने आपनो first time छे earliest starting time it is the earliest time by which an activity can be started it is the earliest time by which an activity can be started तो एक event आपने ड्रॉ करिए जाथी आपनो डाग्राम स्टाट थाए छे आने नाम आपी दिए A, activity A छे एनो time लाई दिए 3 B, B, G event A पूरू थाशे तो A activity माटे EST छु थाशे एनी आगर कोई activity ना थी first event छे आपने तो EST थाशे 0 ओके शपोज के activity B बताऊ चु मेह या अने एनो time छे 2 अवे B माटे earliest starting time केटलो लेवो एमा confusion छे कारान के A माटे तो आगर कोई activity अती नी एतले आपने 0 लाई लिदो earliest starting time पन B माटे earliest starting time केटलो लेवो तो एना माटे earliest finish time मेजर करो पड़े एनो अवे earliest finish time सुछे EST प्लस duration of that activity तो A माटे EST छे 0 अने duration छे 3 तो 0 प्लस 3 केटला थाशे 3 थाशे तो B माटे earliest starting time आपने लेवानो छे 3 कारान के A event थी B चालू थाई छे ए ज्या पूरू थाई छे A event थी B चालू थाई छे यहले B जाथी चालू थाई छे एनो जे time छे यह आपनो थाशे earliest starting time ओके आशीमपल केस माँ आपने विचारिये छे तो earliest starting time 3 छे तो B नो earliest finish time सुछ थाशे EFT 3 प्लस duration of activity 2 छे तो यह थाशे 3 प्लस 2 is equal to 5 रिमेंबर आफक्त साधा नेट्वर्क डायाग्राम आपने earliest starting और earliest finish time मेजर करिये छे अवे अमुक इवेंट एवी अशे के जेमा बे activity आवती अशे तो ए टाइमें आपने earliest starting time earliest finish time कई रितना लेवानू यह आपने सिखी सुछ बीजी एक वस्टू के EST और EFT हम्मेशा जम्णी बाजू forward pass मा आगळवदे छे डाबी बाजू थी चालू करवानू छे अन्ने जम्णी बाजू आपने आगळवदता जवानू छे EST और EFT फाइंड करता जवानू छे जहारे latest starting time latest finish time छे यह backward pass मा आगळवदे छे जम्णी साइड थी डाबी बाजू तरफ आपने गणता जवानू छे तो आपने एकदम simple example माठे EST EFT find करो next earliest finish time छे मा आपने थोड complicated case विचारिशू earliest finish time छे it is the earliest possible time at which activity can be activity can be completed EFT is equal to EST plus duration of that activity आज आपने अगर डाग्राम मा सीख्या के EST plus duration of that activity आपने simple case माठे तो EST EFT find करो पन थोड़ा complicated case माठे पन आपने EST EFT find करे जेती करीना आपनो concept clear थाए अवे धारो के कोई activity माँ बे activity भेगी थाई शे एनू example काईंके एवा के साव से ए टाइमे EFT EFT सूले वो तो यह आपने सीख्ये एक डाग्राम में ड्रॉ करो धारो क्या इवेंट छे यहां थी आपनो डाग्राम स्टार्ट थाए छे यहां activity A बताई देऊं नीचे नी तरफ activity B बताई देए आपने A माटे टाइम दारोके 6 छे B माटे टाइम दारोके 8 छे ओके अबनने वेवेंट ड्रॉ करी दिये बिजी एक activity C छे A आए इवेंट पर आवे छे आए activity C अने एनो टाइम छे 3 ओके तियार बाद एक activity E यहां थी बताई देऊं में अने एनो एंडिंग इवेंट बिजू E माटे टाइम आपे दिये आपने 8 बिजी एक activity लाइए activity D activity D छे अने एनो टाइम छे धारोके छो ओके आवे सिम्पल डाइग्राम न थी आमाँ इवेंट पर activity भेगी थाई छे आवे आ केस माँ आपने EST ने EFT फाइन करिया जेथी करिया आपनो concept क्लियर थाई पहली वस्तू के EST अने EFT हम में चा दाबी बाजू थी जमणी बाजू आगळवा दे छे फॉर्वर्ड पास यहने फॉर्वर्ड पास के वाई छे तो शरुवत करिया आपने activity A थी तो A माटे अर्लियर स्टार्टिंग टाइम केटलो आवसे वीचारो तमें कायंके आपने अगर कोई activity ना थी एटले एननो अर्लियर स्टार्टिंग टाइम आवसे 0 ओके अवे A माटे अल्लियर स्टाइम केटलो थाछे 0 प्लस 6 एटले 6 थाछे हवे activity B विशे विचारो B नो earliest cutting time केटलो थावानों चे 0 कारण कैनी आगर कोई activity नाथी B नो finish time earliest finish time थो थाचे 0 प्लस 8 एटले 8 थाचे चलो अट्टिया चुती तो problem नाथी हवे activity C माटे विचारो तो C माटे duration छे B नो finish time नो केटलो छे 8 0 प्लस 8 अल्लिएस finish time 8 अवे C माटे तम्हें जो शो तो अल्लिएस starting time केटलो थावानों चे B नो finish time छे 8 तो 8 प्लस 3 11 थाशे एटले या बीजो finish time आईवो 11 ओके यह बीजो finish time भेगा थिया छे एक तो 6 तो अतो एनो finish time प्लस आजी नो जे 8 प्लस 3 11 जे थाई छे ए 11 पन आपनी आईवेंट पर भेगा थाया छे तो अत्या सुधी आपने सुख्या के अल्लिएस starting time अल्लिएस finish time ज्यारे सीधी डाइग्राम होए त्यारे प्लोब्रम नहीं आउतो होतों पन आर इतना बे अक्टिविटी ज्यारे भेगी थाये ए टाइमें सुख्या करू एक खास सीख्वान मुझे आपने तो अवे 6 अने 11 अपनी पास बे टाइम छे अवे अक्टिविटी इवी से वीचारो इ माटे अल्लिए स्टार्टिंग टाइम केटलो लईशू आपने 6 के 11 आएक कंफ्यूशन उगूत्यू तो ए टाइमें आपने ज्यारे पन EST अने EFT फाइंड करता होई है अने आर इतना बे अक्टिविटी भीगी थाये बे फिनिस टाइम भीगा थाये तो ए माथी आपने कईो टाइम लेवो तो EST अने EFT माटे हम्मेशा जे मैक्सीमाम बेल्यू छे ये मैक्सीमाम बेल्यू कंसीडर करी आपने आपने आगर एक्जांपल कंफ्लिट करवानो छे तो अत्यारे मैक्सीमाम बेल्यू सीक्स अने 11 मा कई छे 11 तो E माटे स्टाटिंग टाइम थासे 11 अने फिनिस टाइम थासे 11 प्लस 8 एटले 19 मैक्सीमाम टाइम कंसीडर करवानो छे अवे अक्टिविटी दी विशे विचारो तो D माटे स्टाटिंग टाइम आपनो B नो फिनिस टाइम थे 8 प्लस D नो डूरेशन थे 6 एटले 8 प्लस 6 थासे 14 बे टाइम भेगा थिया उगणी शने 14 तो आ बे माथी धारो के कोई आपनी शे ओके एफ माटे स्टाटिंग टाइम कायो लेवो 29 के चवुद और ओगनीस ने चवुद माथी मैक्सिमाम कायो छे तो ओगनीस चे तो ओगनीस थासे एनो स्टाटिंग टाइम अन्य धारो के आएक्टिविटी नो डूरेशन छे थी तो ओगनीस प्लस 3 एटले अम्मेशा एक वस्तु याद राग जो के अल्लियस स्टाटिंग टाइम अन्य अल्लियस पिनिस टाइम जमणी बाजु आगल वदे शे आपने कई नती करवानू टोटल एज करता जवानू छे पन ज्यारे कोई इवेंट पर बे एक्टिविटी बेगी थाए तो बे अलग- इएफटी आवाना आपना टाइम बराबर से तो इसमये जे मैक्सीमाम वेल्यु छे ओना गणत्री मा लई औने आपने आगल ह्ड़ेक्रां कम्प्लेट करवानु छे, कैल्कुलेशन कम्प्लेट करवानु छे, ओके, तो हम्मेशा फॉर्वर्ड पास मां मैक्सिमम वेल्यू लई अने आगलवदू, जयारे पन कोई इवेंट पर बे एक्टिविटी बेगी थाए, तो ए बे माती जे मैक्सिमम टाइम होए, ए आपनो अल्लियस फिनिस टाइम थसे, औने ए फिनिस टाइम नी वेल्यू कंसिडर करी, औने आपने EST अने EFT नू कैल्कुलेशन पूरू करता जवानु छे, क्लियर, तो आच है EARLIEST STARTING पांचने EARLIEST FINISH टाइम, और क्लियर, नेक्स्ट, लेतेस्स STARTING टाइम अन लेतेस्स FINISH टाइम, तो लेतेस्सylस टाइम शबूच है इस दा लार्जेस्स पwnieżसिल ताइम भाईज खीक्विटी न थाइम है इतले जे लास्ट इवेंट छे आपनी बराबर छे लास्ट इवेंट नो जे पन फिनिस टाइम अशे दरो क्या फिनिस टाइम छे पंदर ता पंदर वेल्यू कंसिडर करी ने आपने रिवर्स डाइरेक्शन मा अगरवधू अनुशे आपने एक्जांपल करी यह जरा ख्याल आउसे तमने बीजु लेटेस्ट फिनि फिननों करी अपनी के अपना ने इक्जांपल और ऑनुशे और अछे सिखिए यह ज़ताइ connection के निदी कें आपनी डायाग्राम नी एक सिंपल डाया करूँ activity A छे, अना माते ट्रों लेलिए, B, C, B माते ट्रों लेलिए, C माते ट्रों लेलिए, देन लेलिए activity D, D माते ट्रों लेलिए, देन activity E, E माते ट्रों लेलिए 5, पच्छे आपनी event छे, और लास्ट activity छे, F, F माते ट्रों लेलिए 2, ओके, तो, हम्मे सा ज्यारे पन, लेटेस टार्ट टाइम अने लेटेस फिनिस टाइम मीजर करव होए, तो ए टाइमें, आपनी पासे EFT ओहो जुए, EFT, अवे EFT कई रितना गणवानों छे, तो आपने जस्ट सिख्या के, डाबी बाचुती जमणी बाजु तरप आपने आगर, वदवानुछे, अने जे फाइनल EFT आवे, ए वेल्यू लई, अने आपने रिवस डाइरेक्शन मा आगर, वदवानुछे, कैल्कुलेशन रिवस डाइरेक्शन मा करवानुछे, तो दारों के, हुम बद्दू कैल्कुलेशन EFT नू गणतो न थी, पन दारों के आपनो EFT, EFT छे, 14, सपोज के आपनो EFT छे, 14, तो LFT पन आपनो थसे, LFT हम्मेशा, आ छेल्ली जे इवेंट छे, ने ताथी गणतरी करवानी छे, एल्टले LFT पन आपनो थसे, 14, चावल, ओके, मैं कैल्कुलेशन EFT नू गणतो न थी, पन EFT आपने एज्यूम करी छे, अवे LST फाइंड करवानी छे, लेटे स्टार्टिंग टाइम, तो पैल्ली वस्तो आपने याद राखवानी छे, के ज्यारे पन LST ने LFT मेजर करता होई ये, त्यारे आपने जम्मनी बाजू थी, डाबी बाजू तरफ गणतरी करवानी छे, तो activity F वीचारो थम्में, F माटे time छे, duration छे 2, औने LFT नी वेल्यू छे आपनी चवूद, तो सुथासे LST, F माटे, एक तो वेल्यू चवूद छे, माइनस टू, तो चवूद ओछा बे केटला थासे, बार, माइनस करता जवानुशे, औने जम्मनी बाजू थी, डाबी बाजू तरफ आपने केल्कुलेशन करवानुशे, LFT नी वेल्यू चवूद छे, F माटे डियूरेशन चे 2, एटले आपनी LST नी वेल्यू थासे 12, ओके, अवे पाछा रिवस जहिए, अवे जे 12 वेल्यू छे, एए अक्टिविटी D, अने E नो लेटेस्ट फिनिस टाइम थही जवानुशे, एटले D माटे जियारे LST मेजर करी सू, एक्टिविटी D माटे, तो ए सू थासे 12, ओच्छा D नो डियूरेशन चे 3, एटले थासे 9, एक्टिविटी E माटे जो LST फाइंड करो होए, तो एनो लेटेस्ट फिनिस टाइम थे 12, माइनस एनो डियूरेशन चे 5, एटले ए थासे 7, ओके, आर इतना रिवस डाइरेक्शन माँ माइनस करता करता, आपने LST अन्ने LFT मेजर करवानुशे, बीजी एक वस्तु, के जो रिवस डाइरेक्शन माँ जाता बे अक्टिविटी बेगी थाए, तो सू करू, जैन EST, EFT माँ माँ मैक्सिमाम वेल्यू लेता आता, तो एवाज, आर इतना जारे बे अक्टिविटी बेगी थाए, को इवेंट पर, तो ए टाइमें गणत्री कई लेवी, तो B माँटे आछे 9, LFT, अन्ने, एक्टिविटी C माँटे छे 7, 7, कारान के E नो जे स्टार्टिंग टाइम छे, एस E नो फिनिस टाइम थावानो, LFT, तो B माँटे 9-2, एटले यहां थसे 7, अन्ने, C माँटे 7-4, एटले आ थसे 3, ओके, LFT, B माँटे 7 थियो, अन्ने, C माँटे LFT थसे 3, तो यहां बे वेल्यू बेगी थाए छे, 7 अन्ने 3, तो ए बे माथी कई वेल्यू लेवी, तो रिवस डाइरेक्शन माँ बैक्वर्ड पास माँ जायरे जाहिए, त्यारे जे मिनीमम वेल्यू छे, 3 ए यहां मिनीमम वेल्यू छे, ए मिनीमम वेल्यू लई, अन्ने, पच्छी आगडवद्वानू छे, अहुए अक्टिविटी A माँटे सू थसे 3-3, एटले यहां थसे 0, एटले A नो LST वेल्यू आवसे 0, पानी बाजू थी डाबी बाजू, जे EFT छेल्ली वेल्यू छे, छेल्ली इवेल्यू नी, ए थसे आपनी LFT नी वेल्यू, यहां छेल्ली एक्टिविटी छे, एमा वेल्यू माइनस करता जाओ, चाओद ओछाबे एटले 12 IOLST, पच्छी जे लेटेस टार्टिंग टाइम छे ए पाचर नी एक्टिविटी ओन लेटेस फिनिस टाइम थाओआनो, एटले लेटेस फिनिस टाइम माथी ड्यूरेशन माइनस करता जाओ, एटले आपनने LFT नी वेल्यू मरती जाओ, रिवस आवता आवता धारोके कोई बे एक्टिविटी बेगी थाई गी, अन्ने बे टा एक्टिविटी बेगी थाती वोई तो पन एक वेल्यू तो जीरो आवसे, तो आपनो कैल्कुलेशन छे, एक्लियर छे, एम आपने कही सक्के, अवे आ थाई गई एनी डेफिशन नी बात, आपने एक्ट्यूल माँ एक्जांपल नेक्स्ट लेक्चर मां करी सूँ, ओके, त इतम concept clear तो एख एक्लियर तो आर इतना आपने latest starting time, latest finish time, earliest starting time and earliest finish time measure करी सक्याए, I hope you understand all these time, EST, EFT, LST and LFT. If you have any query, then you can call me or contact me anytime, okay, thank you.